हेलो स्टूडेंट्स, क्लास टेंथ के मैथ्स के एट्थ चैप्टर में आपका स्वागत है, जिसका नाम है ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़। आज की वीडियो में हम लोग ट्रिग्नोमेट्रिक आइडेंटिटीज़ का NCERT का फर्स्ट एक्सरसाइज सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए, फर्स्ट क्वेश्चन है, in triangle A B C right angle at B, A B is equal to twenty four, B C is equal to seven, determine sine A, cos A, sine C, cos C. तो हमारे पास एक ट्रायंगल है ए बी सी, जो कि राइट एंगल ट्रायंगल है बी पर। तो मैंने यहाँ पर एक राइट एंगल ट्रायंगल ले लिया है, ठीक है। ये जो ट्रायंगल है वो बी पर राइट एंगल है, ऐसा क्वेश्चन में बोला है। क्वेश्चन में क्या बोला है, राइट एंगल एट बी। देखिए लिखा है राइट एंगल एट बी, यानी बी पर राइट एंगल है, यानी नब्बे डिग्री है। तो यहाँ पे ए मान ले रहे हैं और यहाँ पे सी मान ले रहे हैं। A B is equal to twenty four दिया है, मतलब ये लेंथ ट्वेंटी फोर है। B C is equal to seven दिया है, ये लेंथ सेवन होगी। तो मैं कह सकता हूँ ये परपेंडिकुलर है, ये बेस है और ये क्या है, हाइपोटेनियस है, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम अगर लगा दें तो हाइपोटेनियस की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं, ठीक है। तो हाइपोटेनियस का स्क्वायर क्या होता है, परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, ठीक है। तो hypotenuse square is equal to P यानी ट्वेंटी फोर, तो ट्वेंटी फोर का स्क्वायर प्लस बी यानी सेवन, तो ये जाएगा सेवन का स्क्वायर। ट्वेंटी फोर का स्क्वायर क्या होता है, फाइव सेवेंटी सिक्स, सेवन का स्क्वायर क्या होता है, फोर्टी नाइन होता है। ऐड करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स हंड्रेड ट्वेंटी फाइव, और ये एच स्क्वायर है। ये जो स्क्वायर है अगर राइट हैंड साइड जाएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाता है, तो ये रूट सिक्स टू फाइव आएगा। रूट सॉल्व कर लीजिएगा तो एच की वैल्यू ट्वेंटी फाइव आएगी, ठीक है। कहने का क्या मतलब है, ये परपेंडिकुलर था, ये बेस था, मैंने पी और बी की जगह वैल्यू पुट की, सॉल्व किया, सिक्स ट्वेंटी फाइव आया। इस स्क्वायर को अगर राइट हैंड साइड भेजेंगे तो रूट में कन्वर्ट हो जाता है, तो एच की वैल्यू क्या आ जाती है, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। मतलब इस एच के जगह अब हम लोग ट्वेंटी फाइव लिख सकते हैं, ठीक है। अब आप जानते हैं साइन ए निकालना है, क्या निकालना है, साइन ए, ठीक है। तो आपने पढ़ा होगा साइन ए जो होता है वो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है। ये एक फॉर्मूला है, जो साइन ए होता है, मतलब जो साइन होता है वो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है, ठीक है। ध्यान से देख के बताइए, यही तो एंगल ए है, है ना, यही एंगल ए है। तो देखिए परपेंडिकुलर बेस हाइपोटेनियस कैसे पहचानते हैं, ठीक है। जो 90 के सामने वाला होता है वो हमेशा हाइपोटेनियस होता है, ठीक है, और एंगल के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, यानी सेवन इस केस में परपेंडिकुलर है, ठीक है।
और ये जो बच गया वो 24 यानी ये बेस होगा, ठीक है। जैसे ये एंगल ए है तो इसके सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर होता है, 90 के सामने वाला हमेशा हाइपोटेनियस होता है और जो साइड बच जाती है उसे बेस कहते हैं। यही तरीका आपको बचाएगा हर क्वेश्चन में। तो sine A is equal to perpendicular की वैल्यू क्या है, मैं सीधे यहीं लिख रहा हूँ, परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है, सेवन है, ठीक है, दिख रहा है कि नहीं, परपेंडिकुलर की वैल्यू सेवन है और हाइपोटेनियस की वैल्यू तो ट्वेंटी फाइव है, तो सेवन बाई ट्वेंटी फाइव हो जाएगा साइन ए की वैल्यू। कॉस ए निकालें, कॉस ए, तो कॉस ए का फॉर्मूला होता है बेस अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है। तो बेस क्या है, ट्वेंटी फोर है, ठीक है, तो मैं लिखूंगा ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाई हाइपोटेनियस की वैल्यू ट्वेंटी फाइव है, ठीक है। तो ये हम लोगों का पहला आंसर आ गया जिसमें साइन ए और कॉस ए निकालना था। साइन ए की value I seven by twenty five, cos A की value I twenty four by twenty five, ठीक है। अब हम लोग साइन सी और कॉस सी निकालेंगे, तो इसके लिए मुझे ये सब मिटाना पड़ेगा एरो, क्योंकि अब परपेंडिकुलर और बेस और हाइपोटेनियस ये सब बदल जाएंगे, ठीक है। देखिए अब हमें एंगल सी की बात करने के लिए कह रहा है, ठीक है, मतलब अब इस एंगल ए का कोई काम नहीं है, एंगल सी को हमें देखना है। तो एंगल के हमेशा सामने वाला परपेंडिकुलर कहलाता है, ठीक है, मतलब इस एंगल के सामने कौन है, ट्वेंटी फोर है, तो इस बार ये परपेंडिकुलर होगा। नाइन्टी के सामने वाला हमेशा हाइपोटेनियस ही होता है और जो बच जाए, जैसे सेवन बच गया, ये बेस हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि एंगल बदल गया है तो परपेंडिकुलर और बेस भी बदल जाते हैं। एंगल के सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर, नाइन्टी के सामने वाला हाइपोटेनियस और जो बच जाए उसे बेस कहते हैं, ठीक है। तो हमें साइन सी निकालना था। साइन सी का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है इस बार, ट्वेंटी फोर है, और हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी फाइव है, ठीक। और कॉस सी निकालना है। कॉस सी का फॉर्मूला क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। बेस की वैल्यू इस बार सेवन है, ध्यान से देखिए, बेस की वैल्यू सेवन है और हाइपोटेनियस की वैल्यू ट्वेंटी फाइव एज ऑलवेज। तो हम लोगों ने सब कुछ फाइंड कर लिया, sine A cos A, sine C और कॉस सी, ठीक है। अब सेकेंड क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। अब देखिए सेकेंड क्वेश्चन क्या है, इन फिगर 8.13, मतलब इस वाले फिगर में हमें tan P minus cot R निकालना है, ठीक है। तो देखिए हमें इस ट्रायंगल में ये नीचे वाला साइड नहीं गिवन है, ठीक है, तो हम लोग निकाल लेंगे पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करके। पाइथागोरस थ्योरम क्या होता है, हाइपोटेनियस का square is equal to perpendicular square plus base square.
ठीक है, तो हाइपोटेनियस दिया है थर्टीन है, ठीक है, तो ये थर्टीन का square is equal to perpendicular twelve दिया है, ये ट्वेल्व का स्क्वायर हो जाएगा प्लस बेस की वैल्यू नहीं पता तो इसे बी ही रहने देंगे, बेस का स्क्वायर। थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है, ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर होता है और base square as it is रहेगा, वन फोर्टी फोर इधर आ जाएगा तो वन सिक्सटी नाइन में से वन फोर्टी फोर माइनस हो जाएगा, इधर बी स्क्वायर माइनस करेंगे ट्वेंटी फाइव आएगा, इधर बी स्क्वायर, ये स्क्वायर जब लेफ्ट हैंड साइड आएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, रूट ट्वेंटी फाइव हो जाएगा is equal to be. फिर यहाँ से फाइव आ जाएगा तो बी की वैल्यू फाइव आ गई, मतलब ये वाला साइड फाइव सेंटीमीटर का है। ठीक है, ये मैं सेंटीमीटर हटा दे रहा हूँ क्योंकि ज़रूरत नहीं है इसकी। तो हमें तीनों साइड मालूम चल चुकी हैं। तीसरा साइड मैंने पाइथागोरस थ्योरम का हेल्प लेके फाइंड किया है। अब हमें tan P minus cot R निकालना है, tan P minus cot R. ठीक है, तो टेन पी, टेन का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस, ठीक है, माइनस कॉट का फॉर्मूला क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर, है ना। तो पहले हमें टेन पी फाइंड करना होगा, टेन ऑफ पी। तो बताइए पी एंगल कहाँ पे है, पी एंगल ये रहा, तो इसके सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है, ठीक, नाइन्टी के सामने वाला क्या होता है, हाइपोटेनियस, और जो बच जाए वो बेस होता है। तो जब हम लोग टेन पी का वैल्यू फाइंड करेंगे तो परपेंडिकुलर के जगह फाइव रखेंगे और बेस के जगह ट्वेल्व रखेंगे। ठीक है, जैसे मुझे टेन पी फाइंड करना था तो पी एंगल यहाँ पे है, इसके सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, नाइन्टी के सामने वाला हाइपोटेनियस, और जो बच जाए उसे बेस कहते हैं। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या थी, फाइव थी, तो मैंने फाइव रख दिया। बेस की वैल्यू क्या थी, ट्वेल्व थी, तो मैंने ट्वेल्व रख दिया। ठीक है, लेकिन अब हमें कॉट आर निकालना है, यानी एंगल चेंज हो गया, एंगल चेंज हो गया तो वैल्यूज़ भी चेंज हो जाएंगी। तो इस पी वाले एंगल को मिटा देंगे, अब टिक हम लोग आर पे लगा देंगे। अब क्योंकि एंगल बदल गया है तो इसके सामने वाला अब परपेंडिकुलर हो जाएगा, यानी ट्वेल्व अब परपेंडिकुलर हो जाएगा, नाइन्टी के सामने वाला तो हमेशा हाइपोटेनियस ही होता है, और जो बच जाए उसे बेस कहते हैं। तो इस बार फाइव बेस होगा, तो माइनस बेस की जगह हम लोग फाइव लिखेंगे डिवाइडेड बाई परपेंडिकुलर की जगह ट्वेल्व लिखेंगे। ठीक है, तो आप देख सकते हैं बेस की वैल्यू फाइव है इस बार और परपेंडिकुलर की वैल्यू ट्वेल्व है, तो फाइव बाई ट्वेल्व। ठीक है, अब यहाँ पे भी फाइव बाई ट्वेल्व है, यहाँ पे भी फाइव बाई ट्वेल्व है, माइनस करेंगे तो क्या आएगा, ज़ीरो आएगा, तो ये हो जाएगा ज़ीरो, यानी tan P minus cot R करने पे क्या आएगा, ज़ीरो आएगा। ठीक है, थर्ड क्वेश्चन देखिए क्या है, sine A is equal to three by four, calculate cos A tan A. ठीक है, तो क्योंकि आ, Sine A is equal to three by four दिया है, तो पहले हम लोग एक ट्रायंगल बना लेंगे। तो ये रहा वो ट्रायंगल, राइट एंगल ट्रायंगल है। यहाँ पे मैं ए ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं बी ले रहा हूँ, यहाँ पे मैं सी ले रहा हूँ और ये 90 है, ठीक है। तो sine A is equal to three by four दिया है, sine A is equal to three by four दिया है। तो साइन ए क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो मैं लिख सकता हूँ is equal to perpendicular upon hypotenuse, ठीक है। साइन का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, मतलब परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है, थ्री है, हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या है, फोर है। तो मैं परपेंडिकुलर की जगह, जैसे ये ए एंगल है ना, तो इसके सामने वाला ही परपेंडिकुलर होता है, क्योंकि साइन ए बोल रहा है तो ये रहा एंगल ए, इसके सामने वाला क्या होता है, परपेंडिकुलर होता है। तो मैं कह सकता हूँ परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या हो जाएगी, थ्री हो जाएगी, हाइपोटेनियस की वैल्यू फोर, यानी यहाँ पे फोर आएगा। तो हम लोग बेस की वैल्यू निकाल सकते हैं क्योंकि यही बेस होगा, है ना। 90 के सामने वाला तो हमेशा हाइपोटेनियस होता है, एंगल के सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर होता है। तो बेस हमें निकालना है, यानी ये साइड निकालना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, हम लोग पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करेंगे, हाइपोटेनियस का square is equal to P square plus B square. Hypotenuse की वैल्यू क्या है, फोर है, ठीक है। हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या है, फोर, तो फोर का square is equal to perpendicular की वैल्यू थ्री है, थ्री का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होता है, थ्री का स्क्वायर नाइन होता है, प्लस बी स्क्वायर, नाइन इधर आएगा तो सिक्सटीन माइनस नाइन हो जाएगा is equal to B square, sixteen में से नाइन घटाएंगे सेवन आएगा is equal to B square, ये स्क्वायर इधर आएगा तो रूट सेवन हो जाएगा, ठीक है। तो बेस की वैल्यू आ गई रूट सेवन, इसे सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। देखिए मैंने क्या किया, पाइथागोरस थ्योरम यूज़ किया है, परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री थी तो मैंने थ्री रख दिया उसकी जगह, बेस की वैल्यू हमें नहीं पता थी, हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या थी, फोर थी, ठीक है। और ये सब मैंने कैसे पता किया, क्योंकि गिवन था sine is equal to three by four और साइन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री, हाइपोटेनियस की वैल्यू फोर, तो बेस की वैल्यू आ जाएगी root seven using Pythagoras theorem. अब क्योंकि हमें कॉस ए निकालना है, कॉस ए तो एंगल तो यही है, ए ही है, इसके सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, है ना, मतलब ये थ्री जो है वो परपेंडिकुलर है, नाइन्टी के सामने वाला हाइपोटेनियस होता है, और जो बच जाए जैसे रूट सेवन ये बेस हो जाएगा। तो कॉस ए क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, बेस क्या है रूट सेवन और हाइपोटेनियस क्या है फोर, आंसर आ गया कॉस ए का वैल्यू। फिर टेन ए निकालना है, टेन ए निकालना है, टेन का फॉर्मूला क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है थ्री है, डिवाइडेड बाई बेस की वैल्यू क्या है रूट सेवन, तो टेन ए भी आ गया, ठीक है। कॉस ए निकालना था तो बेस बाई हाइपोटेनियस है ना, तो बेस की वैल्यू रूट सेवन थी तो मैंने बेस की जगह रूट सेवन रख दिया, हाइपोटेनियस की वैल्यू फोर थी तो मैंने हाइपोटेनियस की जगह फोर रख दिया। सिमिलरली यहाँ पे परपेंडिकुलर और बेस की वैल्यू पुट कर दिया, आंसर आ गया।
अब देखिए फोर्थ क्वेश्चन क्या है, given 15 cot A is equal to 8, find sine A and sec A. फिर से क्योंकि ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियो बोल रहा है तो हमें एंगल्स का ध्यान रखना पड़ेगा, उसके लिए ट्रायंगल्स लेने पड़ेंगे। तो हम लोग एक राइट एंगल ट्रायंगल लेंगे। तो हमारे पास एक राइट एंगल ट्रायंगल है, क्योंकि एंगल ए हो रहा है तो मैं यहाँ पे ए लूँगा, यहाँ पे बी लूँगा, यहाँ पे सी लूँगा और ये एंगल 90 हो जाएगा। ठीक है, तो हमें गिवन है 15 cot A is equal to 8, हमें यही गिवन है। ठीक है, तो हम लोग क्या करेंगे, इस 15 जो कि मल्टीप्लाई है कॉट ए के साथ, ये जो 15 है वो कॉट ए के साथ मल्टीप्लाई है, तो इस 15 को अगर राइट हैंड साइड भेजें तो डिवाइड में आ जाएगा, मल्टीप्लाई में है तो डिवाइड में आ जाएगा। तो कॉट ए की वैल्यू क्या हो जाएगी, एट बाई फिफ्टीन। और कॉट क्या होता है, कॉट होता है बेस अपॉन परपेंडिकुलर, है ना, ये सब फॉर्मूले आपको याद होंगे। कॉट का फॉर्मूला क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो यानी बेस की वैल्यू 8 है, ठीक है, तो क्योंकि एंगल ए की बात हो रही थी, मतलब इस एंगल की बात हो रही थी, इसके सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर होता है, 90 के सामने वाला हमेशा हाइपोटेनियस होता है, और जो बच जाए उसे बेस कहते हैं। ये ए बी बच गया था इसे बेस कहेंगे। बेस की वैल्यू क्या गिवन है, 8 गिवन है, B is equal to 8। Perpendicular की वैल्यू 15 है, यानी यहाँ पे क्या आएगा, 15 आएगा। ठीक है, तो हाइपोटेनियस निकाला जा सकता है। इस हाइपोटेनियस की वैल्यू को हम लोग फाइंड कर सकते हैं। कैसे फाइंड करेंगे, पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करके। क्या होता है, हाइपोटेनियस का square is equal to perpendicular square plus base square. Hypotenuse का स्क्वायर मतलब वही हमें निकालना है, तो H square is equal to perpendicular मतलब क्या है, 15, 15 का स्क्वायर प्लस बेस मतलब 8, तो 8 का स्क्वायर। 15 का स्क्वायर क्या होता है, 225 होता है। 8 का स्क्वायर क्या होता है, 64 होता है। ऐड करेंगे तो क्या आएगा, 289 आएगा। ठीक है, और इधर एच स्क्वायर है, ये स्क्वायर उधर जाएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो एच is equal to क्या जाएगा, रूट टू एट नाइन। अब इस रूट टू एट नाइन को सॉल्व कर लीजिएगा, आपका आंसर आएगा 17। ठीक है, तो मैं कह सकता हूँ हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या है, 17 है। तो हमें निकालना क्या था, साइन ए, साइन ए निकालना था। ठीक है, साइन ए क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस होता है। अब क्योंकि एंगल तो अभी भी ए ही है, एंगल तो पहले भी ए था अभी भी ए ही है, तो ना तो परपेंडिकुलर बदलेगा ना ही बेस बदलेगा, क्योंकि एंगल तो बदला ही नहीं है। तो sine A is equal to perpendicular hypotenuse, perpendicular की वैल्यू 15 है तो 15 डिवाइडेड बाई हाइपोटेनियस की वैल्यू 17 है, 15 बाई 17 हमारा आंसर होगा। अब क्या निकालेंगे, कॉट, सॉरी कॉट नहीं निकालना है, सेक निकालना है, सेक ए निकालना है ना, निकालेंगे सेक ए। अभी भी एंगल ए ही है, बदला नहीं है। ठीक है, तो ये सेक ए is equal to क्या जाएगा, हाइपोटेनियस अपॉन बेस, फॉर्मूला ये होता है, हाइपोटेनियस की वैल्यू 17 है और बेस की वैल्यू क्या है, 8 है, तो 17 बाई एट हमारा आंसर होगा।
अब देखिए फिफ्थ क्वेश्चन है, given sec theta is equal to thirteen by twelve, calculate all other trigonometric ratios. ठीक है, तो पहले हमें एक ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। तो ये रहा हमारे पास एक ट्रायंगल, इसको हल्का सा नीचे कर लेते हैं। ये हो जाएगा मान लीजिए ए, ये हो जाएगा बी, ये हो जाएगा सी, यहाँ पे एंगल 90। अब क्योंकि थीटा का जिक्र हो रहा है तो मैं किसी एक एंगल को थीटा मान लूँगा, ये मान लेते हैं थीटा है। ठीक है, थीटा एक एंगल को कहा जाता है, मैंने इस एंगल को थीटा मान लिया। ठीक है, तो हमें गिवन है sec theta is equal to thirteen by twelve. हमें क्या गिवन है, sec theta is equal to thirteen by twelve. और हम लोग जानते हैं सेक जो होता है वो हाइपोटेनियस अपॉन बेस के इक्वल होता है। तो मैं कह सकता हूँ हाइपोटेनियस की वैल्यू थर्टीन है, हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या है थर्टीन है, और बेस की वैल्यू क्या है ट्वेल्व है, बेस की वैल्यू क्या है ट्वेल्व। ठीक है, तो थीटा के सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर होता है, नाइन्टी के सामने वाला हमेशा हाइपोटेनियस होता है, जो बच जाए उसे बेस कहते हैं। तो बेस की वैल्यू ट्वेल्व गिवन है, हाइपोटेनियस की वैल्यू थर्टीन गिवन है। ठीक है, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू हम लोग पाइथागोरस थ्योरम यूज़ करके निकाल लेंगे, यानी H square is equal to P square plus B square. ठीक है, तो हाइपोटेनियस गिवन है थर्टीन, थर्टीन का square is equal to perpendicular नहीं गिवन है तो पी स्क्वायर प्लस बेस क्या गिवन है ट्वेल्व, तो ये हो जाएगा ट्वेल्व का स्क्वायर। थर्टीन का स्क्वायर वन सिक्सटी नाइन होता है, परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस ट्वेल्व का स्क्वायर वन फोर्टी फोर होता है। इधर लाएंगे तो one sixty nine minus one forty four is equal to P square हो जाएगा, माइनस कर लेंगे तो आ जाएगा twenty five is equal to P square. अब ये जब स्क्वायर इधर जाएगा तो रूट में कन्वर्ट हो जाएगा, तो मैं कह सकता हूँ root twenty five is equal to क्या आ जाएगा पी, तो पी की वैल्यू क्या आ जाएगी फाइव। ठीक है, फाइनली आ जाएगी पी की वैल्यू फाइव। तो मैं कह सकता हूँ पी की वैल्यू आ गई फाइव, यानी परपेंडिकुलर की वैल्यू है फाइव। तो अब हम लोग साइन थीटा निकालेंगे। साइन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है फाइव है, तो फाइव अपॉन हाइपोटेनियस की वैल्यू थर्टीन है। ठीक है, मैं यहाँ पे लिख दे रहा हूँ पी की वैल्यू आ गई है फाइव। ठीक है, फिर साइन थीटा है तो कोसेक थीटा निकाल लीजिए। कोसेक थीटा, कोसेक थीटा जो होता है ना वो साइन थीटा का उल्टा होता है, तो पी बाई एच तो ये हो जाएगा एच बाई पी, यानी फाइव बाई थर्टीन है तो ये हो जाएगा थर्टीन बाई फाइव। ठीक है, अब कॉस थीटा निकालेंगे। कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस होता है। बेस क्या था ट्वेल्व और हाइपोटेनियस क्या था थर्टीन। ठीक है, अब निकालेंगे टेन थीटा। टेन थीटा क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस। परपेंडिकुलर की वैल्यू फाइव थी और बेस की वैल्यू ट्वेल्व थी। ठीक है, उसके बाद निकालेंगे कॉट थीटा। कॉट थीटा क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर। तो बेस की वैल्यू क्या थी ट्वेल्व और परपेंडिकुलर की वैल्यू थी फाइव। ठीक है, सेक थीटा निकालने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो ऑलरेडी क्वेश्चन में गिवन है। तो हम लोगों ने बचे पांच ट्रिग्नोमेट्रिक रेशियोज निकाल लिए हैं, sine theta, cosec theta, cos theta, tan theta, cot theta.
अब क्वेश्चन नंबर सिक्स है, if angle A and angle B are acute angles such that cos A is equal to cos B then show that angle A is equal to angle B. हमें दिखाना है एंगल ए और एंगल बी आपस में बराबर होंगे, तो इसके लिए एक ट्रायंगल लेना पड़ेगा। अब देखिए ये ट्रायंगल है तो यहाँ पे हम लोग एक ए मान ले रहे हैं और यहाँ पे एक बी मान ले रहे हैं, बीच में सी मानेंगे, ठीक है। क्यों मानेंगे इस बार बीच में सी? क्योंकि क्वेश्चन में एंगल ए और एंगल बी क्या बोला है, एक्यूट एंगल्स बोला है। तो अगर यहाँ पे आप बी लेते तो बी की वैल्यू 90 होती, यहाँ पे अगर आप बी लेते तो बी की वैल्यू 90 होती और 90 तो एक्यूट एंगल होता नहीं है, इसीलिए मैंने यहाँ पे लिया है, यहाँ पे मैंने सी लिया है जो कि राइट एंगल हो गया है, ठीक है। इस बी को यहाँ पे नहीं लिया जा सकता है, आप यहाँ ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ पे आप बी ले सकते हैं लेकिन उससे कोई फ़र्क तो पड़ेगा नहीं, लेकिन आप यहाँ पे नहीं ले सकते हैं क्योंकि फिर वो एक राइट एंगल हो जाएगा। तो एंगल ए और एंगल बी एक्यूट एंगल्स हैं such that cos A is equal to cos B. हमें क्या दिया है क्वेश्चन में, कॉस ए और कॉस बी आपस में बराबर दिया है। तो एक बात बताइए, कॉस ए ये कैसे निकालेंगे हम लोग? कॉस ए का फॉर्मूला क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। तो क्योंकि कॉस ए है, कॉस क्या है, ए है, तो यानी हम लोग एंगल ए को देखने वाले हैं। तो ये रहा एंगल ए, एंगल ए के सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर होता है, ठीक है, 90 के सामने वाला हमेशा हाइपोटेनियस, और जो बच जाए उसे बेस कहते हैं, ठीक है। तो बेस की वैल्यू, बेस की वैल्यू ए सी है, है ना, तो हम लोग लिखेंगे cos A is equal to A C divided by hypotenuse मतलब ए बी, ठीक है, लिखेंगे नीचे डिवाइडेड बाई ए बी। अब हम लोग कॉस बी भी निकाल लेंगे। कॉस बी क्या होता है, ये भी बेस अपॉन हाइपोटेनियस ही होता है, लेकिन एंगल बदल गया है, पहले ए था अब एंगल बी हो गया है, तो एंगल बी हो गया है इसका मतलब ये परपेंडिकुलर, ये बेस और हाइपोटेनियस बदल जाएंगे। एंगल क्या हो गया, बी हो गया है, तो बी के सामने वाला परपेंडिकुलर कहलाता है, 90 के सामने वाला हाइपोटेनियस कहलाता है, और जो बच जाए उसे बेस कहते हैं। तो इस बार जो बेस है वो हो गया है बी सी, यही बेस है ना इस बार, तो बेस की वैल्यू हो गई है B C divided by hypotenuse की वैल्यू क्या है, हाइपोटेनियस की वैल्यू है ए बी, ठीक है, तो मैं लिखूंगा B C by A B. तो हमें गिवन क्या था, कॉस ए बराबर कॉस बी, तो कॉस ए की वैल्यू पुट कर देंगे, कॉस ए की वैल्यू थी A C by A B, तो यहाँ पे लिख देंगे A C by A B is equal to cos B की वैल्यू क्या थी, B C by A B, यहाँ पे लिख देंगे B C by A B. तो आप देख सकते हैं ये ए बी से ये ए बी कट जाएगा क्योंकि दोनों नीचे हैं, तो हमें मिल जाएगा ए सी बराबर बी सी मिल जाएगा। ये लाइन क्या कह रही है, ए सी मतलब ये वाली साइड और बी सी मतलब ये वाली साइड, ए सी बराबर बी सी मतलब ये साइड और ये साइड आपस में इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ then Triangle A B C is isosceles triangle, isosceles triangle, ठीक है। मतलब अगर ये साइड और ये साइड आपस में इक्वल है, यानी दो साइड इक्वल हैं, और किसी भी ट्रायंगल में अगर दो साइड इक्वल होते हैं तो वो बड़ा वाला ट्रायंगल आइसोसेलस हो जाता है। तो आइसोसेलस की मैंने प्रॉपर्टी क्लास नाइन्थ में बताई थी, ठीक है। आइसोसेलस में सिर्फ और सिर्फ दो साइड ही इक्वल नहीं होते हैं, दो एंगल भी इक्वल होते हैं। और कौन से दो एंगल इक्वल होते हैं? इस साइड के सामने कौन सा एंगल पड़ रहा है, ये वाला एंगल, ठीक है। तो ये एंगल, मैं इसको डार्क कर दे रहा हूँ, ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल हो जाएंगे, ठीक है। कैसे मुझे मालूम चला? अरे भाई ये साइड और ये साइड इक्वल थे, तो इसके सामने ये वाला एंगल है, इसके सामने ये वाला एंगल है, इसके सामने कौन है, ये वाला एंगल है, इसीलिए ये एंगल और ये एंगल आपस में इक्वल होंगे। मतलब कौन से दो एंगल इक्वल हो रहे हैं, मैं लिखूंगा देन एंगल ए बराबर एंगल बी। और प्रॉपर्टीज़ ये क्यों हो रहा है, क्योंकि ये प्रॉपर्टीज़ है, प्रॉपर्टी ऑफ आइसोसेलस ट्रायंगल। जब भी आइसोसेलस ट्रायंगल हमें मिलता है तो सिर्फ दो साइड इक्वल नहीं होते हैं, दो एंगल भी इक्वल होते हैं, ठीक है। तो हम लोगों ने इस स्टेटमेंट का इस्तेमाल करके पहले ये प्रूफ किया कि जो ट्रायंगल है वो एक आइसोसेलस ट्रायंगल है, और अगर आइसोसेलस ट्रायंगल है तो दो एंगल भी आपस में इक्वल होंगे, एंगल ए और एंगल बी आपस में बराबर होंगे। यही प्रूफ करना था। कैसे मैंने प्रूफ किया? Cos A is equal to cos B given था, तो मैंने कॉस ए निकाला, कॉस बी निकाला, फिर वैल्यू पुट की तो देखा ए बी से ए बी कट रहा है, तो हमें मिला ए सी बराबर बी सी, ए सी बराबर बी सी है तो आइसोसेलस है, आइसोसेलस है तो दो एंगल इक्वल है। अब देखिए सेवेंथ क्वेश्चन है, cot theta is equal to seven by eight. हमें क्या गिवन है, cot theta is equal to seven by eight. फिर से एक राइट एंगल ट्रायंगल बना लेंगे, इस ट्रायंगल का नाम रख देंगे ए बी सी। यहाँ पे 90 ले ले रहा हूँ मैं, और किसी एक एंगल को, इस बार इस वाले एंगल को मैं थीटा मान ले रहा हूँ, ठीक है। तो कह रहा है cot theta is equal to seven by eight. आप जानते हैं कॉट जो होता है वो बेस अपॉन परपेंडिकुलर के इक्वल होता है, तो मैं कह सकता हूँ बेस की वैल्यू सेवन है, परपेंडिकुलर की वैल्यू एट है, ठीक है। तो थीटा के सामने वाला हमेशा परपेंडिकुलर होता है, 90 के सामने वाला हमेशा हाइपोटेनियस होता है, जो बच जाए उसे बेस कहते हैं। तो परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है, एट है, बेस की वैल्यू क्या है, सेवन है, तो हाइपोटेनियस निकाला जा सकता है। कैसे निकालेंगे, आप जानते हैं हाइपोटेनियस का स्क्वायर क्या होता है, परपेंडिकुलर स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। तो hypotenuse square is equal to perpendicular की वैल्यू क्या है, एट है, तो एट का स्क्वायर प्लस बेस की वैल्यू सेवन है, तो सेवन का स्क्वायर, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होता है, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन होता है, जोड़ेंगे तो क्या आएगा, वन हंड्रेड थर्टीन, ठीक है। एच स्क्वायर क्या आएगा वन हंड्रेड थर्टीन, तो एच की वैल्यू क्या हो जाएगी रूट वन वन थ्री, यानी रूट के अंदर वन हंड्रेड थर्टीन। तो मैं कह सकता हूँ हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या आएगा, रूट वन वन थ्री, ठीक है। अब हमें फर्स्ट वाले पार्ट में one plus sine theta one minus sine theta divided by one plus cos theta one minus cos theta find करना है। तो हमें साइन थीटा और कॉस थीटा निकालना पड़ेगा, तो निकाल लेंगे। यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ sine theta is equal to sine theta क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है, एट है, तो एट डिवाइडेड बाई हाइपोटेनियस की वैल्यू रूट वन हंड्रेड थर्टीन, ठीक है। फिर हो जाएगा कॉस थीटा, है ना, कॉस थीटा क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस, तो बेस क्या है सेवन है, हाइपोटेनियस रूट वन वन थ्री, ठीक है। अब मैं इस चीज़ को मिटा दे रहा हूँ, इस चीज़ की कोई ज़रूरत नहीं है, अब आप लोग नोट कर लीजिएगा वीडियो को पॉज करके, ठीक है। हमें क्या फाइंड करना था, हमें फाइंड करना था वन प्लस साइन थीटा, ठीक है, one minus sine theta divided by one plus cos theta one minus cos theta, ठीक है। तो वन वैल्यू पुट करेंगे वन, साइन थीटा की वैल्यू क्या है eight by root hundred thirteen, eight by root one hundred thirteen, ठीक है। फिर उसी तरह वन माइनस साइन थीटा है, फिर से eight by root one hundred thirteen, ठीक है, whole divided by whole divided by one plus cos theta यानी one plus seven by root one hundred thirteen, ठीक है। फिर one minus seven by root one hundred thirteen, ठीक है। एक बात बताइए, आपने ये फॉर्मूला पढ़ा है A plus B A minus B, इसका फॉर्मूला होता है A square minus B square. देखिए उसी तरीके से लिखा है A plus B A minus B, यानी ये ए है और ये पूरा का पूरा बी है, यहाँ पे भी ए है और यहाँ पे भी बी है, एक बार प्लस है एक बार माइनस है, मतलब ये फॉर्मूला इस्तेमाल कर सकते हैं। तो वैल्यू क्या आती है A square minus B square, ठीक है। तो ये मैं लिख सकता हूँ ए मतलब वन का स्क्वायर बीच में माइनस बी मतलब eight by eight by root one hundred thirteen का स्क्वायर डिवाइडेड बाई, नीचे भी सिमिलरली वही है A plus B A minus B, ये ए है और ये बी है, ये ए है और ये बी है, यहाँ पे भी A square minus B square लग जाएगा। ए स्क्वायर मतलब वन का स्क्वायर minus B square मतलब seven by root one hundred thirteen का स्क्वायर, ठीक है। अब देखिए हमें ये मिला था, आप लोग वीडियो रिवाइंड करके नोट कर लीजिएगा, ठीक है। मैं फ़िलहाल अगले पेज पे आ गया हूँ। वन का स्क्वायर वन होता है, वन का स्क्वायर वन होता है, माइनस एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर होगा और रूट वन हंड्रेड थर्टीन का स्क्वायर क्या होगा, सिंपली वन हंड्रेड थर्टीन, रूट हट जाएगा, डिवाइडेड बाई वन, क्योंकि वन का स्क्वायर वन होगा, माइनस सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन और नीचे वाले का स्क्वायर करेंगे तो वन हंड्रेड थर्टीन आ जाएगा। अब बताइए क्या आप इस चीज़ को सॉल्व कर लेंगे? बिल्कुल कर सकते हैं। कैसे सॉल्व करेंगे? जस्ट सिंपली इस वन हंड्रेड थर्टीन को वन में मल्टीप्लाई कर दीजिए तो ये आ जाएगा one hundred thirteen minus sixty four divided by one hundred thirteen. या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं, इसके नीचे वन मान लें और फिर जो मैंने तरीका समझाया था उसे ये आप इस्तेमाल करें। इसको मल्टीप्लाई करेंगे वन में तो वन हंड्रेड थर्टीन आएगा, इस वन को मल्टीप्लाई करेंगे सिक्सटी फोर में तो सिक्सटी फोर आएगा, डिवाइडेड बाई इन दोनों को आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हंड्रेड थर्टीन आएगा, ठीक है। फिर बड़ा सा डिवाइड का साइन, फिर इसके नीचे भी वन मान लीजिए, इस वन हंड्रेड थर्टीन को वन में करते हैं तो वन हंड्रेड थर्टीन आता है बीच माइनस, इस वन को फोर्टी नाइन में करते हैं तो फोर्टी नाइन ही आता है, डिवाइडेड बाई वन को वन हंड्रेड थर्टीन में करेंगे तो वन हंड्रेड थर्टीन आएगा। अब ये वन हंड्रेड थर्टीन से ये वन हंड्रेड थर्टीन कट जाएगा, एक सौ तेरह में सिक्सटी फोर घटाएंगे तो आपका आंसर आएगा फोर्टी नाइन डिवाइडेड बाई एक सौ तेरह में उनचास घटाएंगे तो आपका आंसर आएगा सिक्सटी फोर, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा forty nine by sixty four. तो इसका आंसर क्या आया, forty nine by sixty four. अब हम लोग निकालेंगे कॉट स्क्वायर थीटा। हमें क्या फाइंड करना था सेकंड में, cot square theta. Cot square theta को हम लोग बताइए ऐसे लिख सकते हैं क्या, कॉट थीटा का स्क्वायर, स्क्वायर लगा है तो यानी मैं कॉट थीटा का स्क्वायर लिख सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे स्क्वायर लगा है मतलब कॉट थीटा का स्क्वायर है, ठीक है। तो कॉट थीटा की वैल्यू क्या होती है, कॉट मतलब क्या, बेस अपॉन परपेंडिकुलर और इसका स्क्वायर। और वैसे भी क्वेश्चन में कॉट थीटा की वैल्यू गिवन थी सेवन बाई एट, क्वेश्चन में कॉट थीटा की वैल्यू गिवन थी सेवन बाई एट, तो मैं बेस बाई परपेंडिकुलर लिखूँ ही क्यों, क्वेश्चन में हमें गिवन था कि नहीं गिवन था, cot theta is equal to seven by eight, तो मैं सीधे इस कॉट थीटा की जगह सेवन बाई एट लिखूंगा, सेवन का स्क्वायर फोर्टी नाइन, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर, आंसर आ गया, सिंपल। अब देखिए क्वेश्चन नंबर एट में हमें गिवन है three cot A is equal to four. हमें चेक करना है कि ये जो फॉर्मूला है वो सही है कि नहीं है, यानी one minus tan square A divided by one plus tan square A is equal to cos square A minus sine square A, ये सही है कि नहीं है। तो एक बात बताइए, हमें गिवन क्या है, थ्री कॉट ए बराबर फोर, है ना। इस थ्री को नीचे लेके आ जाएं तो कॉट ए बराबर क्या हो जाएगा, फोर बाई थ्री, है ना। तो कॉट क्या होता है, बेस अपॉन परपेंडिकुलर होता है। तो मैं कह सकता हूँ कि परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री है, बेस की वैल्यू क्या है, फोर है। तो आप हाइपोटेनियस तो निकाल ही सकते हैं, है ना। परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री है, बेस की वैल्यू फोर है, तो आप पाइथागोरस थ्योरम निकाल कर हाइपोटेनियस की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो जब आप हाइपोटेनियस की वैल्यू निकालेंगे तो आएगी फाइव। अब देखिए मैंने नीचे यहाँ पे प्रोसेस दिखा रखा है कैसे फाइव आएगा, ठीक है, लेकिन आप लोग बड़े हो चुके हैं, ये सब खुद से भी कर सकते हैं। पाइथागोरस थ्योरम लगाना कौन सी बड़ी बात है। परपेंडिकुलर दिया है, बेस दिया है, तो हाइपोटेनियस फाइव होगा पाइथागोरस थ्योरम का इस्तेमाल करके। नीचे मैंने कैलकुलेशन शो किया है, आप वीडियो को पॉज करिएगा, नोट कर लीजिएगा, ठीक है। मैं इसे मिटाने जा रहा हूँ, ठीक है। तो हमें कॉट ए गिवन था B by P four by three, तो वहाँ से हम लोगों ने परपेंडिकुलर बेस और हाइपोटेनियस निकाल लिया। अब हम लोग टेन ए निकाल सकते हैं। टेन ए, टेन ए क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है। परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या थी, थ्री, बेस की वैल्यू क्या थी, फोर, ठीक है। हम लोग कॉस निकाल सकते हैं, कॉस ए, कॉस ए क्या होता है, बेस अपॉन हाइपोटेनियस होता है। बेस की वैल्यू फोर है, हाइपोटेनियस की वैल्यू फाइव है। साइन ए हम लोग निकाल सकते हैं। साइन ए क्या होता है, perpendicular upon hypotenuse, perpendicular three है, हाइपोटेनियस फाइव है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे दो चीज़ें हैं, एक एल एच एस है और एक आर एच एस है। तो सबसे पहले हम लोग एल एच एस सॉल्व करेंगे। क्या सॉल्व करेंगे, एल एच एस, ठीक है। एल एच एस में देखिए वन दिख रहा है, तो मैं लिखूंगा one minus tan square A है, तो मैं इसे लिख सकता हूँ टेन ए का स्क्वायर, ठीक है। क्या लिखा है, टेन स्क्वायर ए लिखा है, तो मैं टेन ए का स्क्वायर लिख सकता हूँ, ओके, होल डिवाइडेड बाई नीचे क्या है, वन प्लस टेन स्क्वायर है, तो मैं इसे लिख सकता हूँ वन प्लस टेन ए का स्क्वायर, ठीक है, is equal to one minus tan A की वैल्यू हम लोगों ने फाइंड की थी जो कि थी थ्री बाई फोर, तो one minus three by four का square whole divided by one plus नीचे भी टेन ए का स्क्वायर है तो ये हो जाएगा one by three by four का स्क्वायर, ठीक है। तो वन माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन होगा, फोर का square sixteen, whole divided by one plus three का स्क्वायर नाइन होगा, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन होगा, ठीक है। इसके नीचे वन मान लीजिए, इस सिक्सटीन को वन में करेंगे तो सिक्सटीन आएगा, माइनस इस वन को नाइन में करेंगे तो नाइन आएगा, डिवाइडेड बाई सिक्सटीन को वन में करेंगे तो फिर से सिक्सटीन आ जाएगा, होल डिवाइडेड बाई अब इसके भी नीचे वन मान लीजिए, सिक्सटीन को वन में करेंगे सिक्सटीन आएगा, बीच में प्लस वन को नाइन में करेंगे मल्टीप्लाई तो नाइन आएगा, डिवाइडेड बाई सिक्सटीन को वन में कर दीजिए तो सिक्सटीन आ जाएगा, ये सिक्सटीन से सिक्सटीन कट जाएगा, सिक्सटीन में से नाइन जाएगा तो सेवन डिवाइडेड बाई सिक्सटीन में नाइन जोड़ेंगे तो ट्वेंटी फाइव आएगा। यानी एल एच एस को सॉल्व करने पे क्या है, सेवन बाई ट्वेंटी फाइव। अब आर एच एस को सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। तो मैं लिख रहा हूँ R H S is equal to, R H S क्या है, cos square A minus sine square A, तो मैं लिखूँगा कॉस ए का स्क्वायर माइनस साइन ए का स्क्वायर, है ना, क्योंकि लिखा हुआ है कॉस स्क्वायर है तो मैं उसे कॉस ए का स्क्वायर लिख सकता हूँ। फिर लिखा है माइनस साइन स्क्वायर है तो मैं लिख सकता हूँ माइनस साइन ए का स्क्वायर। और हम लोगों ने कॉस ए की वैल्यू साइन ए की वैल्यू फाइंड कर ली थी ऑलरेडी पहले ही, तो कॉस ए यानी फोर बाई फाइव, तो फोर बाई फाइव का स्क्वायर, ठीक है, माइनस साइन ए यानी थ्री बाई फाइव, तो थ्री बाई फाइव का स्क्वायर, ठीक। तो फोर बाई फाइव का स्क्वायर क्या होगा, sixteen by twenty five minus three by five का स्क्वायर क्या होगा, नाइन बाई ट्वेंटी फाइव, ठीक है। माइनस कर लेंगे, सिक्सटीन में से नाइन जाएगा तो सेवन हो जाएगा, seven divided by twenty five, ठीक है। तो आप देख रहे हैं एल एच एस को भी सॉल्व करने पे सेवन बाई ट्वेंटी फाइव आया और आर एच एस को भी सॉल्व करने पे सेवन बाई ट्वेंटी फाइव आया, मतलब ये फॉर्मूला क्या है, सही है। तो हमारा आंसर होगा यस, ठीक है। आप लोग वीडियो को पॉज करिए और इसे नोट कर लीजिए। अब देखिए नाइन्थ क्वेश्चन है, in triangle A B C right angle at B, tan A is equal to one by three, find the value of sine A cos C plus cos A sine C, ठीक है। तो फिर से एक ट्रायंगल बनाना पड़ेगा, तो यहाँ पे हम लोगों ने एक ट्रायंगल बना लिया है, इसका नाम लिख रहे हैं ए बी और सी, क्योंकि राइट एंगल है बी पे तो यहाँ पे राइट एंगल बना देंगे, ठीक है। और टेन ए दिया है यानी ए टेन ए, ठीक है। तो टेन ए ये दिया है वन बाई थ्री, तो टेन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन बेस होता है, तो मैं कह सकता हूँ परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या है वन, बेस की वैल्यू क्या है थ्री, ठीक है। तो एंगल ए है और एंगल के सामने वाला हमेशा क्या होता है, परपेंडिकुलर, ठीक है। नाइन्टी के सामने वाला हाइपोटेनियस और जो बच जाता है उसे बेस कहते हैं। परपेंडिकुलर की वैल्यू वन है यानी यहाँ पे मैं वन लिख सकता हूँ, बेस की वैल्यू थ्री है यानी यहाँ पे मैं थ्री लिख सकता हूँ। और आप लोग हाइपोटेनियस खुद से निकाल सकते हैं, मैं आपको प्रोसेस दिखा दे रहा हूँ। तो एच की वैल्यू आएगी रूट टेन, ठीक है। आप लोग पाइथागोरस थ्योरम इस्तेमाल करके निकाल लीजिएगा एच की वैल्यू जो कि आएगी रूट टेन, ठीक है। तो मैं कह सकता हूँ हाइपोटेनियस की वैल्यू आ चुकी है रूट टेन। अब हम लोग साइन ए निकालेंगे, कॉस ए निकालेंगे, क्योंकि इन्हीं की जरूरत है। तो साइन ए क्या होगा, साइन ए आपका हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, परपेंडिकुलर की वैल्यू क्या थी वन, हाइपोटेनियस रूट टेन था, कॉस ए निकाल लेंगे। कॉस ए क्या होगा, बेस अपॉन हाइपोटेनियस। बेस क्या था थ्री, हाइपोटेनियस क्या था रूट टेन, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में हमें कॉस सी और साइन सी की भी ज़रूरत है। तो आप जान रहे हैं पहले एंगल ए था, फिर बाद में एंगल सी हो गया है, तो हमें कॉस सी निकालना होगा अगर, तो कॉस सी का फॉर्मूला तो बेस बाई हाइपोटेनियस ही होता है, लेकिन बेस और हाइपोटेनियस की वैल्यू और परपेंडिकुलर की वैल्यू चेंज हो जाती है क्योंकि एंगल बदल गया है। अब एंगल ए के जगह कौन सा एंगल है, अब एंगल ए के जगह है सी, तो ये बेस बदल जाएगा, परपेंडिकुलर बदल जाएगा, हाइपोटेनियस नहीं बदलता है लेकिन हम लोग फिलहाल के लिए मिटा देंगे, ठीक है। अब हमारा एंगल सी हो गया तो सी के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, यानी परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री हो जाएगी। अब बेस की वैल्यू वन होगी और हाइपोटेनियस की वैल्यू और एज ऑलवेज रूट टेन ही रहेगी, ठीक है। बेस की जगह वन लिख देंगे और हाइपोटेनियस की जगह रूट टेन, ठीक है। और उसी तरह साइन सी भी निकाल लेंगे। साइन सी क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस। परपेंडिकुलर की वैल्यू थ्री है, हाइपोटेनियस की वैल्यू रूट टेन है। इस चीज़ को आप लोग नोट कर लीजिएगा क्योंकि मैं इसे मिटाने आ रहा हूँ। अब देखिए फर्स्ट पार्ट में हमें sine A cos C plus cos A sine C find करना था। फर्स्ट पार्ट में हमें sine A cos C plus cos A sine C find करना था। तो साइन ए की वैल्यू क्या है, वन बाई रूट टेन, मैं लिखूंगा one by root ten multiply by cos C की वैल्यू क्या है, इसकी भी value one by root ten है, तो into one by root ten plus cos A की वैल्यू क्या है थ्री बाई रूट टेन, तो यहाँ पे मैं थ्री बाई रूट टेन लिखूंगा। साइन सी की वैल्यू क्या है three by root ten, तो multiply by three by root ten, ठीक है। One by root ten into one by root ten क्या होगा, वन बाई टेन हो जाएगा, बीच में plus three into three nine और root ten into root ten ten हो जाएगा, तो ये टेन बाई टेन हो जाएगा जिसकी वैल्यू वन आएगी। तो मैं कह सकता हूँ पहले वाले का आंसर होगा वन। आप लोग ये कैलकुलेशन नोट कर लीजिए क्योंकि मैं मिटाने जा रहा हूँ। दूसरा क्या है कॉस ए कॉस सी, दूसरा क्या है cos A cos C minus sine A sine C, sine A sine C. तो कॉस ए की वैल्यू क्या है थ्री बाई रूट टेन, तो इसकी जगह मैं लिखूँगा three by root ten multiply by cos C की वैल्यू क्या है वन बाई रूट टेन, आ जाएगा वन बाई रूट टेन, ठीक है, बीच माइनस साइन ए की वैल्यू क्या है वन बाई रूट टेन, तो one by root ten, sine C की वैल्यू क्या है three by root ten into three by root ten, ठीक है। तो ये आ जाएगा थ्री इंटू वन थ्री और नीचे जाएगा root ten into root ten that is ten, beach minus one into three that is three, फिर root ten into root ten that is ten, और दोनों घटाएंगे तो ज़ीरो आ जाएगा।
यही हमारा आंसर है, यानी दूसरे वाले का आंसर है ज़ीरो। नोट कर सकते हैं आप। टेंथ क्वेश्चन है, in triangle P Q R right angle at Q, P R plus Q R is equal to twenty five, P Q is equal to five centimetre, determine the values of sine P, cos P and tan P. तो क्वेश्चन में हमें एक ट्रायंगल गिवन है पी क्यू आर, जो कि क्यू पे राइट एंगल है। तो हम लोग पहले एक ट्रायंगल बनाएंगे पी क्यू आर। तो हमारे पास एक ट्रायंगल है पी क्यू और आर, क्योंकि क्वेश्चन में बोला था राइट एंगल है क्यू के ऊपर, है ना, क्वेश्चन में बोला था राइट एंगल है क्यू के ऊपर। क्वेश्चन में गिवन है P R plus Q R is equal to twenty five, P Q की वैल्यू फाइव गिवन है, पी क्यू की वैल्यू फाइव गिवन है। और क्वेश्चन में बोला है P R plus Q R is equal to twenty five, P R plus Q R is equal to twenty five हमें गिवन है। तो मैं अगर पी आर को या फिर क्यू आर को एक्स मानूँ, मैं let Q R is equal to X, मतलब इस साइड को मैं एक्स मान रहा हूँ, क्यू आर की जगह मैं एक्स लिखूँगा is equal to twenty five, और इधर मैं पी आर लिख रहा हूँ बीच में प्लस। तो पी आर की वैल्यू अगर फाइंड करनी हो तो इस एक्स को राइट हैंड साइड भेजेंगे तो ये ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स हो जाएगा। ठीक है, देखिए मैंने क्या किया है, हम लोगों को P R plus Q R given था तो मैंने क्यू आर को एक्स सपोज कर लिया, तो इस क्यू आर की जगह मैंने एक्स रख दिया। पी आर की वैल्यू अगर फाइंड करनी है तो इस एक्स को राइट हैंड साइड ले आना पड़ेगा, तो ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स आ जाएगा। तो मैं कह सकता हूँ पी आर की वैल्यू आ गई ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स। ठीक है, अब इस एक्स की वैल्यू को समहाउ फाइंड करना पड़ेगा, किसी तरीके से एक्स की वैल्यू को हमें निकालना पड़ेगा। तो सबसे बेस्ट तरीका क्या है, पाइथागोरस थ्योरम। अब वो क्या कहता है, हाइपोटेनियस का स्क्वायर is equal to perpendicular का स्क्वायर प्लस बेस का स्क्वायर। हाइपोटेनियस की वैल्यू क्या है, ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स, तो ये जाएगा ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स का square is equal to perpendicular का स्क्वायर मतलब परपेंडिकुलर फाइव है तो फाइव का स्क्वायर प्लस बेस मतलब एक्स, तो ये जाएगा एक्स का स्क्वायर। अब देखिए ये ट्वेंटी फाइव माइनस एक्स का स्क्वायर है, इसे आप ए माइनस बी के स्क्वायर के फॉर्मूले से ओपन कर सकते हैं। क्या जाएगा ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर बीच में प्लस, फिर इसका करते हैं यानी एक्स का स्क्वायर, फिर माइनस आता है। अब ट्वेंटी फाइव और एक्स और टू को मल्टीप्लाई करते हैं, याद है ना फॉर्मूले में टू ए बी आता है, तो two multiply by twenty five multiply by x आता है is equal to five का स्क्वायर that is twenty five और प्लस एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो ट्वेंटी फाइव का स्क्वायर क्या आता है, सिक्स टू फाइव होता है, plus x square minus twenty five into two यानी fifty x is equal to twenty five plus x square. ठीक है, ये एक्स स्क्वायर से ये एक्स स्क्वायर कैंसिल हो जाएगा क्योंकि दोनों के पास सेम साइन है। यहाँ पे भी प्लस एक्स स्क्वायर है, यहाँ पे भी प्लस एक्स स्क्वायर है और बीच में इक्वल है, तो ये दोनों कट जाएंगे। ठीक है, नहीं कट होंगे आपसे तो इस एक्स स्क्वायर को राइट हैंड साइड भेज दीजिए, माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर दोनों कट जाएंगे। ठीक है, कट हो गए तो ये हमारे पास बचा six hundred twenty five minus fifty x is equal to twenty five. तो हम लोग क्या करेंगे, इस ट्वेंटी फाइव को इधर लेके आएंगे और इस माइनस फिफ्टी को उधर लेके जाएंगे, तो ये हो जाएगा six twenty five minus twenty five is equal to minus fifty x उधर जाएगा तो प्लस फिफ्टी एक्स हो जाएगा, घटा लीजिएगा छः सौ आएगा, और इधर फिफ्टी एक्स फिफ्टी से डिवाइड कर देंगे, six hundred divided by fifty is equal to x, ये जीरो से जीरो कैंसिल, एक्स की वैल्यू आ जाएगी ट्वेल्व, डिवाइड कर लीजिएगा, एक्स की वैल्यू ट्वेल्व आ जाएगी। तो आप ही सोचिए अगर मैं यहाँ पे एक्स के जगह ट्वेल्व रखूँ और इस एक्स के जगह ट्वेल्व रखूँ तो ट्वेंटी फाइव माइनस ट्वेल्व करने पे क्या आएगा, थर्टीन आएगा। तो इसको मिटा के यानी मैं थर्टीन लिख सकता हूँ, है ना। तो अब बताइए साइन पी की वैल्यू कैसे निकालेंगे, पी मतलब ये वाला एंगल, तो साइन पी क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो पी के सामने वाला परपेंडिकुलर होता है, नाइन्टी के सामने वाला हाइपोटेनियस होता है, और जो बच जाए उसे बेस कहते हैं। तो पी की वैल्यू क्या है, ट्वेल्व है, हाइपोटेनियस की वैल्यू थर्टीन है। उसी तरह कॉस पी निकाल लेंगे, तो एंगल तो बदला नहीं है, कॉस पी मतलब बेस अपॉन हाइपोटेनियस, बेस की वैल्यू फाइव है, हाइपोटेनियस की वैल्यू थर्टीन है। उसी तरह टेन पी निकाल लेंगे, टेन पी मतलब परपेंडिकुलर अपॉन बेस, परपेंडिकुलर की वैल्यू ट्वेल्व है, बेस की वैल्यू फाइव है, आंसर आ गया, सिंपल। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, state whether the following as true और फॉल्स, जस्टिफाई योर आंसर। तो कह रहा है the value of tan A is always less than one, क्या ये बात सही है? बिल्कुल गलत है। आपने देखा था, आपको अगर trigonometry टेबल का चार्ट याद है तो आपने देखा होगा कि टेन थर्टी डिग्री पर, टेन थर्टी डिग्री पर, सॉरी टेन सिक्सटी डिग्री पर, टेन सिक्सटी डिग्री पर, टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू होती है रूट थ्री, जिसकी वैल्यू होती है one point seven three two. Question में कह रहा है कि टेन ए की वैल्यू हमेशा वन से छोटी होती है, लेकिन देखिए टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू वन से बड़ी आ रही है, तो पहला वाला फॉल्स है। पहला वाला क्या है, फॉल्स है। और मैंने उसके पीछे आपको एक्सप्लेनेशन भी दे दिया है। अगर आपको trigonometry चार्ट याद है तो आपने देखा था टेन सिक्सटी डिग्री की वैल्यू रूट थ्री होती है, जिसकी value one point seven three two होती है, जो कि वन से बड़ा है। दूसरा देखिए कह रहा है sec A is equal to twelve by five, कह रहा है सेक ए की वैल्यू क्या ट्वेल्व बाई फाइव हो सकती है? तो देखिए सेक ए क्या होता है, हाइपोटेनियस अपॉन बेस, तो यानी हाइपोटेनियस की वैल्यू ट्वेल्व है और बेस की वैल्यू फाइव है। तो देखिए हाइपोटेनियस बड़ा होता है, तो अभी भी ट्वेल्व जो है वो बड़ा है फाइव से, तो हाइपोटेनियस बड़ा है फाइव से, यानी बेस से बड़ा है हाइपोटेनियस, जो कि सही बात है। समझा रख नहीं, सेक ए की वैल्यू ट्वेल्व बाई फाइव की बनती, और सेक क्या होता है, हाइपोटेनियस अपॉन बेस होता है, तो हाइपोटेनियस की वैल्यू ट्वेल्व, बेस की वैल्यू फाइव, तो हाइपोटेनियस तो बड़ा ही आ रहा है बेस से, और हमेशा हाइपोटेनियस ही सबसे बड़ा होता है, ठीक है। तो एज यूजुअल हाइपोटेनियस की वैल्यू ट्वेल्व है, बेस की वैल्यू फाइव है, तो हाइपोटेनियस बड़ा ही होगा, ठीक है। तो इसलिए दूसरा वाला सही है, दूसरा वाला क्या है, सही है, टिक लगा दे रहा हूँ। फिर कह रहा है cos A is the abbreviation used the Use for the consequent sorry cosecant of angle A. पूछ रहा है कॉस ए का एब्रीविएशन क्या होता है। कॉस ए का जो एब्रीविएशन होता है, कॉस को हम लोग पढ़ते हैं कोसाइन, ठीक है, कोसिकेंट नहीं पढ़ते हैं, तो ये गलत है। नेक्स्ट है fourth, cot A is the product of cot and A. कह रहा है कॉट ए जो होता है वो कॉट और एंगल ए का प्रोडक्ट होता है, तो ये बिल्कुल ही गलत है। कॉट के अंदर एंगल ए आता है, ये प्रोडक्ट नहीं होता है। फिफ्थ कह रहा है साइन थीटा की वैल्यू क्या फोर बाई थ्री हो सकती है। साइन थीटा की वैल्यू क्या फोर बाई थ्री हो सकती है। साइन क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, तो परपेंडिकुलर की वैल्यू फोर हो गई, हाइपोटेनियस की वैल्यू थ्री हो गई। तो आप देखिए परपेंडिकुलर की वैल्यू फोर है, हाइपोटेनियस की वैल्यू थ्री है, मतलब परपेंडिकुलर बड़ा है हाइपोटेनियस से, लेकिन ऐसा तो हो नहीं सकता, हाइपोटेनियस सबसे बड़ा होता है, यानी ये गलत है, इसलिए फिफ्थ वाला भी गलत है। ठीक है, उम्मीद करता हूँ आपको ये पार्ट समझ में आ गया होगा। तो इस एक्सरसाइज में टोटल ग्यारह क्वेश्चन ही थे। आज मैंने सभी के सभी क्वेश्चन लगवा दिए हैं एक्सरसाइज फर्स्ट के ऊपर। अगर आपको इसमें कोई डाउट है तो आप टेलीग्राम चैनल पे पूछ सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, या फिर अगर आपको अपना डाउट पर्सनली पूछना है तो आप मेरा चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं। सिर्फ उनतीस रुपये कॉस्ट है, तो चैनल ज्वाइन कर लेंगे तो मैं आपको अपना पर्सनल व्हाट्सअप नंबर दूंगा, वहाँ पे मैं आपके डाउट्स पर्सनली क्लियर करा दूंगा। ठीक है, तो आज के वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।